ये बड़ी अहम बात सोचिएगा, आपके दो लोगों के दरमियान एक कंफ्लिक्ट हो गया है and it's a benign conflict. ये लीडर के लिए अय्याशी हो गई है, because he can use this conflict to influence the change. जिस वक्त आपका एक सबॉर्डिनेट जिसके आप लीडर थे उसने एक बिनाइन किस्म का जुर्म कर लिया है, ऐसा नहीं कि जिससे उसको ऑर्गेनाइजेशन से निकालना पड़ रहा है, that's a very nice soil जिस पे रख के आपको अब आप बेस बना, एक सारे ठीक ठीक काम कर रहे थे, चुप करके आपको पता नहीं चल रहा था, आपके बिहेवियर में चेंज कैसे करेंगे आप उनको? उनमें से कोई एक गलती करता है तो लीडर उसको कैश करता है उस गलती को, और उस गलती को बेस बनाकर इन्फ्लुएंस करता है। और उसके लिए जो उसके पास पावरफुल टूल होता है वो क्या होता है? मैंने गलती की, आप मेरी लीडर हैं, अब मुझे चेंज करने के लिए आपके पास पावरफुल टूल क्या है? मेरी गलती, और बिनाइन गलती है, मैं ये भी कह रहा हूं।
सर उसकी गलती को जो है उसको करेक्ट करने की कोशिश forgiveness.
Forgiveness is the powerful tool. आपके एक सबॉर्डिनेट ने कोई गड़बड़ की, बहुत शदीद गड़बड़ की, नॉन फैटल गड़बड़ नहीं थी, अब आपने उसको बुलाया और बुला के उसको माफ कर दिया, वो आपकी सबॉर्डिनेटरशिप से निकलकर आपकी क्रिज्मेटिक जोन के अंदर चला गया। यार मुझे सर ने कुछ नहीं कहा, सर ने कहा कि बेटा ये तो बहुत खतरनाक काम हुआ है, ये तो बहुत ज़बरदस्त के ये ये नुकसानात हुए हैं, आपने ये किया है, वो सारे जो फीडबैक काउंसलर, ठीक है कोई बात नहीं, तू मेरा बच्चा है यार, कोई बात नहीं, मुझसे भी गलतियां हुई हैं, लेकिन अब तू ना मेरे साथ बैठ के तय करके आइंदा करना क्या है हमने इसके लिए, कोई बात नहीं, तू काम कर, कोई बात नहीं। अब आप देखिए उस पर कितना इन्फ्लुएंस होगा, वो आपका सबॉर्डिनेट नहीं रहेगा, वो आपका, आपका फॉलोअर बन जाएगा। प्लीज उस बात पे खुश हुआ करें जब कोई आपका सबॉर्डिनेट बिनाइन गलती करे। Now this is the time आपके अंदर माफ करने वाली अल्लाह ताला की सिफ्त को एक्सरसाइज करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी आपको। आप गफूर रहीमी की सिफ्त के अंदर शामिल हो जाएंगे। तो इसलिए गलती से बिल्कुल ना घबराएं। यूज that गलती, उस गलती को यूज करें as a tool to influence the person. और सबसे पावरफुल आपके पास कौन सा टूल है उसमें? Forgiveness. This your, your strength is forgiveness. आप कभी सोचें, आप कोई आपके साथ ज्यादती कर रहा है, आप उसको माफ कर सकते थे, आपने माफ नहीं किया, कितने स्लीपलेस आपकी नाइट होगी, कितने आप परेशान होंगे। गलती भी उसी की है, आपकी नहीं गलती। फर्ज करें आपके हाउस सर्जन ने आपको सबके सामने गाली दी है, फॉर एग्जाम्पल, अब सॉरी एक्सट्रीम बात कर रहा हूं, आप कितने अनकंफर्टेबल होंगे।
आप नहीं सो सकेंगे रात को, बहुत परेशान होंगे। अब आप जरा forgiveness ट्राई करके देखें उस पर। इधर आ वसीम, इधर आ, इधर आ, इधर आ, ये तूने क्या कहा यार, मैं तो हैरान हो गया हूं। I am sure कि कोई ऐसी मैंने बहुत बड़ी गलती की है जिसके तुम्हारे मुंह से ये निकलना पड़ा है। I want to understand it, मुझे बताओ। I never thought Waseem you are like that, but I want to understand it. अब आप देखना उसकी हालत क्या होती है और रात को कितनी आप मजेदार स्लीप सोएंगे। Forgiveness is the best tranquilizer. Maybe sir clashing your technical knowledge, right?
नहीं सर ये ऐसा ऐसा ये मैंने तो इसको एक्सपीरियंस भी किया है स्टूडेंट्स इवन कि अगर आप एक दफ़ा माफ़ कर देंगे तो स्टूडेंट्स को जीत लेंगे।
Pharmacological knowledge. Vindictiveness, बदला लेना है, बदला लेना है, विंडिक्टिव होना है, इसको मैंने सबक सिखाना है, इसको मैं बता के देता हूं। This is the biggest anxiety pill you can take. Forgiveness is the biggest anxiolytic with no side effects. But however, it is addictive, like all anxiolytics. When you will learn how to forgive people, you will become addictive of forgiving people. Ah, that I can. This is one side effect of it. Otherwise, there is no side effect of it.